दुनिया के सबसे अमीर आदमी एलन मस्क अक्सर खबरों में बने रहते हैं। एलन मस्क की ट्वेटर को खरीदने की जिदने भी काफी सुर्खियां बटोरी थी। लेकिन अब एलन मस्क ने फाइनली ट्वेटर को खरीद लिया है। मस्क के ट्विटर के मालिक बनने के बाद ही सोशल मीडिया पर इस बात की चर्चा शुरू हो गई थी कि क्या वो अमेरिका के पूर्व राश्ट्रपती डॉनल ट्रॉम्प के ट्विटर अकाउंट को बहाल कर देंगे इन सब चर्चाओं के बीच अब एक सोशल मीडिया हैंडल सामने आया है जो कि खुद को डॉनल्ड ट्रॉम्प बता रहा है आड दे रेट दे यू एल्टी जियेमार नाम के ट्विटर हैंडल ने ट्वीट कर एलन मस्क का शुक्रिया अदा किया है ट्वीट में लिखा है ट्विटर पर वापसी करके बहुत खुशी हो रही है एलन मस्क का शुक्रिया आशा है मेरे चाने वालों और मुझसे नफरत करने वालों ने मुझे मिस्स किया होगा हला कि ये पैरिरी अकाउंट है इस अकाउंट के लाखो फॉलोर्स भी है ये अकाउंट वेरिफाइड भी है इसी ट्वीट के बाद सोशल मीडिया पर वेलकम बाक ट्रेंड होने लगा है आपको बता दें कि एलन मस्क के ट्वीटर का अधिक्रहन करने के साथ ही डॉनल्ड ट्रम्प और बॉलिवूड अक्ट्रिस कंगना रनौत जैसे बैंड अकाउंट को बहाल करने की चर्चा शुरू हो गई है लेकिन इसकी संभावना कम नज़र आ रही है दरसल सौदे की एक दिन बाद से भी कम समय के बाद अरब पते उद्यमी ने ट्वीट कर ये लिखा कि ट्विटर पर कोई नीती नहीं बदली जाएगी और कंटेंट मॉडरेशन पर चर्चा के लिए बुलाए गई परिशत से पहले कोई अकाउंट बहाल नहीं किया जाएग बाद की खमरे जानने के लिए देखते रहें एविपी लाइव